हेलो गाइस, तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चावल वाली खीर की रेसिपी। तो रेसिपी पसंद आने पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ ही मुझे फॉलो ज़रूर करना इंस्टाग्राम पे भी। और कुछ ठीक इसी तरीके से अपनी खीर को डेकोरेट करना मत भूलना ड्राई फ्रूट्स एंड पिस्ता कटिंग के साथ। सो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। तो खीर बनाने के लिए सबसे पहले मैंने भिगो करके रख लिए थे दो बड़े चम्मच चावल। और भिगोने से पहले इन चावल को वॉश करना मत भूलना दो से तीन पानी में। अब इसके बाद मैंने एक कटोरी में ले लिया था एक चम्मच दूध और उसमें डाली थी थोड़ी सी केसर के दाने। और इसे यूज़ करेंगे हम एकदम एंड में जब इसका कलर काफ़ी अच्छा आ जाएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में हमने लिया है एक प्रेशर कुकर और उसमें हीट किया है एक चम्मच देसी घी और उसमें ऐड करेंगे कटे हुए बादाम और काजू। और ड्राई फ्रूट्स को करना होगा घी में अच्छे से रोस्ट। और जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाए हम इन्हें निकाल के रख लेंगे। और उस बचे हुए घी में ऐड करेंगे चावल यानी राइस। इसे भी अच्छे से एक से दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। और उसके बाद इसमें ऐड कर रही हूँ करीबन एक कप पानी। अब इसे मिक्स करेंगे अच्छे से एंड then इसके ऊपर हम लगा देंगे ढक्कन यानी लिड। एंड इसे तीन से चार विसल यानी सीटी आने तक पकाएँगे। अब जब चावल अच्छे से कुक हो चुका है, इसका लिड ओपन कर देंगे और सारे चावल को निकाल के रख लेंगे। इसके बाद एक बर्तन हमने हीट किया है, उसमें डाल रही हूँ डेढ़ ग्लास दूध यानी मिल्क के। और फिर डाल देना है राइस यानी चावल। और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसे हमें अच्छे से बॉईल होने देना है और बीच बीच में इसे स्टर करते रहेंगे। और जब इस तरीके से काफ़ी अच्छे से एक बार बॉईल हो चुका है, इसमें डालेंगे थोड़ा सा कस्टर्ड। उसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच नॉर्मल दूध, उसमें डाला है थोड़ा सा कस्टर्ड और अच्छे से मिक्स कर दिया है। और फिर कस्टर्ड के इस मिक्सचर को ऐड करेंगे खीर में। देन फिर से इसे स्पून की हेल्प से अच्छे से स्टर करेंगे। और उसके बाद में ऐड कर रही हूँ करीबन दो चम्मच शक्कर यानी शुगर। और अब काफ़ी अच्छे से हमारी खीर कुक हो चुकी है एंड इसमें ऐड कर रही हूँ मैं पिस्ता की कटिंग और इलायची। उसके बाद वीडियो की स्टार्ट में दिखाए गए तरीके से आपको करना है खीर को decorate. So that's all for today. I hope you enjoyed my today's recipe. So don't forget to share this recipe with your friends and family, and thanks for watching my today's video.